Hello everyone, welcome to a a online solution. मैं ishtekhar. इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं class 12 geography का 40 मोस्ट objective question। जितना भी क्वेश्चन मैं इसमें लाया हूँ, टोटल क्वेश्चन, अ, पूछा गया एग्जाम में है, इसको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बोल सकते हैं question bank से, ठीक है। तो, अ, उम्मीद है कि आप लोग को ये सारा क्वेश्चन याद होगा। अगर आपको सारा क्वेश्चन याद है तो वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहेंगे और आप 40 में से कितना सही करते हैं वो कमेंट बॉक्स में बताएंगे। लास्ट में आपके लिए एक होमवर्क रखा हूँ तो वो भी कमेंट करके आंसर बताएंगे, ठीक है। फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन रिवीजन करेंगे क्योंकि एग्जाम आपका बहुत करीब है, ठीक है। 40 मोस्ट वीवीआई objective question, ठीक है। उम्मीद है कि आप वीडियो, वीडियो में अंत तक बने रहेंगे। सबसे पहला नंबर सवाल हमारे स्क्रीन पर है, ब्राइटनेस ठीक है, ठीक है। देखिए सबसे पहला नंबर सवाल हमारा कहता है मात्रात्मक क्रांति संबंधित है। मात्रात्मक क्रांति किससे संबंधित है? मानव भूगोल, भौतिक भूगोल, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। मात्रात्मक भूगोल जो है ये भौतिक और मानव दोनों से संबंधित है। इसका, इसका क्या आंसर होगा? इनका हमारा होगा ये नहीं है, ठीक है। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, है ना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 कहता है मसाई क्या है? मसाई क्या है? तो मसाई एक हमारा है, एक जनजाति है, इसका हमारा बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन कहता है हमारा क्वेश्चन नंबर 3 कहता है विश्व में किस देश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, सर्वाधिक है? तो पूरी दुनिया में कौन सा ऐसा देश है जिसका जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? तो आप लोग अभी व-, क्या मारोगे ना, इसको चाइना मार दोगे, लेकिन चाइना नहीं होगा आंसर, इसका आंसर होगा भारत। एक्चुअल में अभी 2024 के अनुसार से बताऊं तो, अ, भारत का जनसंख्या हो गया 145 करोड़ और चाइना का अभी 141 है, ठीक है। तो किताबी माध्यम से अगर आंसर होगा तो चाइना होगा, लेकिन अभी वर्तमान में अगर क्वेश्चन पूछ दे कि वर्तमान में विश्व में कौन सी, अ, देश की सबसे ज़्यादा जनसंख्या है तो वो भारत मारेंगे, ठीक है। इसका भी ऑप्शन आपके क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएगा तो यहाँ पे वर्तमान लिखा रहेगा, जिससे आप कंफ्यूज ना होंगे और भारत मार करके एक नंबर आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। याद रखिएगा जो मैं बताया हूँ अभी आपको। अगला क्वेश्चन कहता है विश्व में जनसंख्या का कितने परसेंट, कितने प्रतिशत भाग एशिया में निवास करती है? एशिया में कितना परसेंट है पूरे दुनिया का? तो एशिया में 60%, पूरे पॉपुलेशन का 60% एशिया में निवास करती है। इनका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, एशिया में रहता है, ठीक है, 60% पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन का। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित, अ, हमारा भारत भी एशिया में पड़ता है, ठीक है। देखिए निम्नलिखित जनसंख्या में कौन कार्यशील वायु, अ, कार्यशील, अ, आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? तो मतलब कौन सा ऐसा उम्र है जिसमें अब वो कार्यशील के लिए प्रतिनिधित्व है? तो ये हमारा ए ऑप्शन राइट होगा, 15 से लेकर के 59, है ना। अगला क्वेश्चन कहता है हमारा 6 नंबर सवाल, डॉक्टर महबूब उल हक निवासी, मूल निवासी कहाँ के थे? डॉक्टर महबूब उल हक मूल निवासी कहाँ के थे? ये थे पाकिस्तान से। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप नाम, नाम जान के ही पहचान, पहचान सकते हैं पाकिस्तान का बंदा है, ठीक है। तो बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला, मजा आएगा वीडियो में, बहुत फास्ट चलेंगे हम लोग सब क्वेश्चन। बस बेसिकली आपको माइंड में ये फिट लेना है कि मैं इस वीडियो को देख करके रिवीजन कर रहा हूँ, और अगर आपको क्वेश्चंस और अच्छी तरीके से याद करना है डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में लिंक है, जाइए पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन आर्थिक विकास का सूचक है? आर्थिक विकास का सूचक हमारा है उत्पादन, इसका हमारा डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा कहता है एट, निम्नलिखित में से कौन एक रेशेदार फसल नहीं है? रेशेदार फसल कौन सा नहीं है? इसमें हो जाएगा कॉफ़ी। क्या होगा? कॉफ़ी एक रेशेदार फसल नहीं है, इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। अ, वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, स्टेटस लगाएंगे, जि-, जिससे उसका भी ये वीडियो देख करके कुछ क्वेश्चंस रिवीजन हो सके, ठीक है। क्वेश्चन अगला कहता है फूलों की कृषि क्या कहलाती है? कलर चेंज हो गया तो अच्छा नहीं लग रहा। फूलों की कृषि क्या कहलाती है? फूलों की कृषि कहलाएगी पुष्पोत्पादन। क्या कहलाएगी? पुष्पोत्पादन। ये क्या हो गया भाई, सब बरस में आ गया था। पुष्पोत्पादन, इसका हमारा डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अ, अगला क्वेश्चन कहता है हमारा, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक क्रियाकलाप है? प्राथमिक यानी कि सबसे पहला क्रियाकलाप कौन सा हो जाएगा? खेती। क्या होगा? खेती। इसका हमारा, हमारा रा-, राइट आंसर होगा ए। क्या आंसर होगा? ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इलेवन नंबर सवाल कहता है ब्राजील के कॉफी क्षेत्र को क्या कहा जाता है? जो ब्राजील में कॉफी क्षेत्र है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हम लोग फ्लेंडा। क्या कहते हैं? फ्लेंडा। इसका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा कहता है बारह, बिस्कुट उद्योग किस प्रकार के उद्योग से संबंधित है? मैं इधर साइड में रहता हूँ, ठीक है, क्वेश्चन आपको दिखेगा। बिस्कुट उद्योग ये जो है किस प्रकार के उद्योग से संबंधित है? ये है हमारा, अ, उपभोक्ता से संबंधित है। इसका हमारा बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। मैं आपको कैमरा में आ रहा हूँ, मेरे को नहीं, क्वेश्चन देखो आप, अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो क्वेश्चन बेनिफिट करेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर सवाल दिख रहा, लाल कॉलर का संबंध है, लाल कॉलर का संबंध किससे है? तो हमारा, अ, इनका करेक्ट आंसर होगा ये है प्राथमिक क्रियाकलाप से, ठीक है, इनका हमारा ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। अच्छा, अगला क्वेश्चन कर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है निम्न में से कौन रोपण फसल नहीं है? इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा सी, गेहूं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा कहता है विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप कौन सा है? सबसे बड़ा और तृतीयक यानी कि तीसरे नंबर का, पहले नंबर का तो खेती याद है आपको, ठीक है। तृतीय क्रियाकलाप कौन सा है? पर्यटन, इसको हम लोग टूरिज्म बोलते हैं, ठीक है, टूरिज्म ये तृतीयक सबसे बड़ा है ना क्रियाकलाप है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कहता है सोलह, मनामा, मना, पनामा नहर जोड़ता है, पनामा नहर को मतलब पनामा नहर जोड़ता है, पनामा नहर किसको कहाँ से जोड़ता है? तो ये जो है ना पनामा नहर जोड़ता है, पनामा नहर को कोलोन से जोड़ता है, ठीक है, किससे जोड़ता है? कोलोन से जोड़ता है। अच्छा अगला क्वेश्चन सेव नहीं होना है, सेव नहीं करना है, सेव हो रहा, सेव हो रहा है यार, सेव ओके। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला कहता है संदेशों का आदान प्रदान कहलाता है। संदेश जो है जैसे कि आ, जैसे किसी को संदेश देना है तो कॉल पे वगैरह, अभी का जनरेशन क्या होता है कॉल पे संदेश देता है, तो संदेशों का आदान प्रदान संचार कहलाता है, संचार। इसका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसको हम लोग संचार कहते हैं, जो संदेश देते हैं ना। विश्व का सबसे लंबा झील जलमार्ग कौन सा है? विश्व का, पूरे दुनिया का सबसे बड़ा झील, लंबा है ना, लंबा हो, इसको बोलते हैं हम लोग Great Lake Saint, Great Lake Saint Lawrence जलमार्ग। इसका हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, पूरे मैं क्वेश्चन दे दूंगा कमेंट बॉक्स में याद से, ठीक है, या नहीं तो आप एक अप, अपना एक नंबर दूंगा उसमें मैसेज करना, मिल जाएगी, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? कौन से साल में यह हुआ था? उन्नीस सौ तेईस में। इनका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। हम लोग जो है तकरीबन 20 क्वेश्चन में पहुंचने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 20 कहता है रेल मार्ग के जाल का सघनतम घनत्व क्या है? रेल मार्ग के जाल का सघनतम घनत्व में मतलब घनत्व है तो ये है संयुक्त राज्य अमेरिका में। ये बोल रहा क्वेश्चन कि रेल मार्ग के जाल का जो जाल है, रेल मार्ग का जो रास्ता है, वो सघनतम घनत्व, सबसे ज़्यादा घनत्व है संयुक्त राज्य अमेरिका में है ना। अगला क्वेश्चन कहता है हमारा बिग इंच संबंधित है। बिग इंच ये है हमारा वायु मार्ग से है ना, नहीं sorry sorry big inch pipeline से संबंधित है, ठीक है। इसका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। उम्मीद है कि आपने सही आंसर दिया होगा। फिर ये सेव हो गया, फिर ये सेव हो गया, टाइम लेगा, हाँ ले लिया। अगला क्वेश्चन कहता हमारा विश्व में विश्व में सर्वप्रथम रेलगाड़ी कब चला चली थी दुनिया में? देखो इसमें दो दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। एक क्वेश्चन आएगा कि भारत में, हमारे भारत में सबसे पहले ट्रेन कब चली थी, और ये क्वेश्चन पूरा Geography है तो वर्ल्ड का पूछ सकता है। तो दुनिया में सबसे पहले जो ट्रेन चली थी वो चली थी 1825 ईस्वी में, ठीक है। और अगर आपको पूछेगा भारत में जो हमारे देश में सबसे पहले ट्रेन चली थी वो चली थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। तो अभी फिलहाल हमारा ए आंसर होगा क्योंकि ये बीस में पूछ रहा था, ठीक है। अगर हमारा भारत पूछेगा तो आप मारेंगे उन्नीस सौ अठारह सौ तिरपन याद से। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है विश्व का सघनतम रेल तंत्र पाया जाता है, सबसे ज्यादा रेल तंत्र कहाँ पाया जाता है? तो ये यूरोप में, कहाँ? यूरोप में। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 कहता है परिसंचरण की धमनियां संबंधित है। देखो ये क्वेश्चन आप आराम से बता बचा सक, बता सकते हैं। जैसे कि हमारे बॉडी में होता है ना परिसंचरण तंत्र, जो जैसे नस वगैरह जो रास्ता होता है ब्लड का, तो कुछ क्वेश्चन इससे डिनोट कर दिया गया है कि परिसंचरण जो, परिसंचरण की जो धमनियाँ होती है, ठीक है, धमनियाँ वो किससे संबंधित है, इनमें से सभी। ये जैसे सड़क मार्ग, रेल मार्ग, जलवायु मार्ग, इसका जो मार्ग है उनको दूर से देखने पे तो ये परिसंचरण की धमनियाँ का एक जैसा एक चित्र बनाती है, तो यहाँ से ये क्वेश्चन डिनोट किया गया है, इसका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, बाहम स्रोतीकरण सहायक है। बाहम स्रोतीकरण किससे सहायक है? ये है हमारा इनमें से सभी, इनमें से सभी, ये सभी से सहायक है, ठीक है, इनका डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, लास्ट में मैं आपको होमवर्क दिया हूँ। क्वेश्चन अगला कहता है दो देशों के मध्य, दो देशों के बीच व्यापार क्या कहलाता है? अगर किसी दो देश के बीच व्यापार हो रहा हो, ठीक है, तो हम इसे क्या कहेंगे? इसको कहेंगे हम लोग अंतरराष्ट्रीय व्यापार। अगर जैसे मान लो कि भारत, भारत और कोई देश ले लो, चीन ले लो, अगर इन दोनों के बीच में व्यापार हो रहा, ट्रांसफ़र हो रहा, ठीक है, तो आयात निर्यात हो रहा, तो इसको बोलेंगे हम लोग अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। ओके, अगला क्वेश्चन, कुलगार्डी किस देश में अवस्थित है? कुलगार्डी जो है ये किस देश में है? ये है ऑस्ट्रेलिया में। ये कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में। इसका सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा कहता है अट्ठाईस, यूरोपीय संघ का मुख्यालय किस देश में है? बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। यूरोपीय संघ का मुख्यालय ये है बेल्जियम में। इनका हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अच्छा, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस कहता है पम, पंपास कहाँ है? ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया। पंपास कहाँ है? ये है दक्षिण अमेरिका में। पंपास कहाँ है जी? दक्षिण अमे-, अमेरिका में। इसका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वक्त बहुत ज़्यादा मेरे में से जा रहा होगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है झील के चारों ओर बसा बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? मान लो कि एक झील है और झील के चारों ओर गांव बसा हुआ है, तो ये बोला कि किस प्रतिरूप में आएगा? ये आएगा वृत्ताकार में, ठीक है, वृत्ताकार में। इसका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसी प्रकार के क्वेश्चन Geography में पूछते हैं। कुछ क्वेश्चंस मैं डेली जब क्वेश्चंस लाऊंगा Geography का तो पता चल जाएगा कैसे क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। बस हमारे वीडियोस डेली देखना, पूरा Geography रिवीजन करवा दूंगा। पॉलिटी, हिस्ट्री, Geography, जितने भी आर्ट्स में सब्जेक्ट होते हैं और भी साइकोलॉजी और सोशोलॉजी वगैरह, होम साइंस अगर हो सके तो क्लास करवा दूंगा, ठीक है। इकतीस नंबर सवाल कहता है रेखीय नगर का विकास होता है। रेखीय नगर का विकास किसके सहारे से होता है? ये होता है नदी के सहारे से। इनका हमारा ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला कहता है हमारा, ठीक है, क्वेश्चन कहता है बर्मिंघम कहाँ है? बर्मिंघम कहाँ है जी? तो भारत में, ग्रेट ब्रिटेन में, जर्मनी में, ऑस्ट्रेलिया में। बर्मिंघम है ग्रेट ब्रिटेन में। इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, याद से। ओके, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा कहता है तैंतीस, विश्व की प्रथम नागरीय बस्ती कौन सी है? सबसे पहला, दुनिया का सबसे पहला नागरी नगरीय बस्ती, सबसे पहला लंदन। इसका हमारा बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, क्योंकि दुनिया का पूछ रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से राज्यों में निम्नलिखित राज्यों में से किसी एक में जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा, यानी कि इन सभी राज्यों में से सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य में है? तो ये हमारा होगा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में जनसंख्या भी कितना है? शायद दो करोड़ होगा, ठीक है। और बुक में आंसर दिया हुआ था ये वाला, लेकिन ये नहीं होगा, ठीक है। ये अभी लगभग निन्यानवे लाख होगा, ठीक है। इसका सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा। जनसंख्या पूछ रहा ना, घनत्व, आबादी पूछ रहा था। क्वेश्चन अगला कहता है निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है? देखो मेगा नगर को हम लोग महानगर भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज नहीं करना, ठीक है। तो आ, कौन सा सर्वाधिक महानगर है? तो मुंबई यहाँ पे मार सकते हैं, इसका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है छत्तीस नंबर सवाल, भारत का सबसे सबसे कम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? भारत का सबसे कम हमारा बिहार हो गया, ये सबसे कम सबसे कम साक्षर राज्य है, साक्षर राज्य, इसको साक्षरता भी बोल सकते हैं। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन नंबर कहता है हमारा सैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है काम और रोजगार, इसका हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला अड़तीस नंबर सवाल कहता है निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का एक कारण है? अम्ल वर्षा होने का क्या कारण है? अम्ल वर्षा होने का कारण है वायु में प्रदूषण। जैसी वायु में प्रदूषण होगा अम्ल वर्षा होने का ये होने लगेगा, तो इनका रीजन है। अगला क्वेश्चन कहता है हमारा हीराकुंड परियोजना है, हीराकुंड परियोजना कहाँ है? ये है हमारा उड़ीसा में। कहाँ है? उड़ीसा में। इसका ए हमारा राइट आंसर होगा। ओके, हम लोग क्वेश्चन की ओर, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है और इसमें से इसके बाद मैं आपको होमवर्क दूंगा और आपसे पूछूंगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन दक्षिण भारत की नदी है? और ये चारों ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में से ये बताइए कि कौन सी नदियां जो है वो दक्षिण भारत में है। तो गंगा, हुगली, दामोदर, कृष्ण। तो दक्षिण जैसे ये एक ये बनाता हूँ, जैसे ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, तो इस तरफ ये क्या बोल रहा है, दक्षिण भारत की नदी है, तो हमारा कृष्ण नदी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, डी ऑप्शन। दक्षिण भारत में हमारा कृष्ण आता है, बाकी ये सब गंगा जो है ये आ, ये इधर बंगाल, इधर ही बंगाल की खाड़ी हुआ ना इधर शायद शायद तो इधर ही ये, ये मतलब ये पूरब की तरफ पड़ता है, ठीक है, पूरब और पश्चिम तरफ। करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन। तो ये हमारा चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। मैं आपको होमवर्क देता हूँ, सबसे पहले होमवर्क क्लियर करते हैं। ये आपके सामने ये होमवर्क है और इस होमवर्क का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए, ठीक है। देखता हूँ कि आपने कितना क्वेश्चन करेक्ट किया है। अगर आपको क्वेश्चन याद है तो आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और असम। इसका आंसर आपके लिए है, आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। अब ये बताइए कि हमने कम समय में चालीस क्वेश्चन रिवीजन किए हैं, आपने चालीस में से कितना सही किए हैं वो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगर आपने थर्टी फाइव क्वेश्चन सही किए हैं तो मेरे उम्मीद से कि आपका Geography बहुत अच्छा है, क्योंकि एग्जाम में चालीस नंबर पूछेगा तो कम से कम तो पैंतीस सही करना है, पैंतीस से प्लस सही करना है, फिर सब्जेक्टिव वगैरह लिखोगे तो अच्छा नंबर आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों को स्टेटस वगैरह लगाइए और उनको क्लास करने बोलिएगा, ठीक है। अगर हो सके तो मैं लाइव क्लास भी लेना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है।
तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, that's all, bye.